Good morning students. आज हम लोग प्रावस्था साम्य के अंतर्गत ऐसे द्विघटक तंत्र का अध्ययन करेंगे जिनमें आपस में बनने वाले यौगिक असर्वांगसम गलनांक प्रदर्शित करते हैं, यानी असर्व असर्वंग असर्वांगसम गलनांक वाले यौगिकों का बनना, formation of compounds with incongruent melting points. तो हम जानते हैं कि अनेक तंत्र में अवयवों के रासायनिक संयोग से बने यौगिक उनके सामान्य गलनांक तक, मेल्टिंग पॉइंट तक पर्याप्त रूप से स्थायी नहीं होते हैं। ये यौगिक अपने गलनांक से नीचे विघटित होकर या अपघटित होकर एक नई ठोस प्रावस्था बनाते हैं और गलित बनाते हैं, गलित का निर्माण करते हैं। ये जो नई ठोस प्रावस्था है इसका संगठन यौगिक से भिन्न होता है। तो इस तरह के यौगिक कहलाते हैं असर्वांगसम गलनांक वाले यौगिक, इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग पॉइंट। क्या हुआ कि दोनों घटकों ने आपस में मिलकर एक यौगिक का निर्माण किया, लेकिन ये यौगिक अपने गलनांक तक पर्याप्त रूप से स्थायी नहीं है और अपने गलनांक से पूर्व ही विघटित हो गया, एक नई ठोस प्रावस्था दी और एक गलित या मेल्ट दिया, जिसका संगठन यौगिक के संगठन से भिन्न होता है। तो ऐसे यौगिक को हम कहते हैं असर्वांगसम गलनांक वाले यौगिक, compounds with incongruent melting point. और वो ताप जिस पर विघटन की क्रिया होती है, डिकम्पोजिशन होता है, वो कहलाता है असर्वांगसम गलनांक या संक्रमण ताप या परिक्रांतिक ताप। ये सब एक ही नाम है। Transition temperature, incongruent melting point, meritectic temperature या पेरिटेक्टिक टेम्परेचर, परिक्रांतिक ताप, संक्रमण ताप या असर्वांगसम गलनांक। यहाँ पर क्या होता है, जो ओरिजिनल ठोस है, ठोस वो क्या देता है, एस वन एक नई प्रावस्था, ठोस प्रावस्था एस टू और विलयन गलित। ये उत्क्रमणीय अभिक्रिया या रिवर्सिबल रिएक्शन है। In many system the compound formed by the combination of two component instead of melting congruently decomposed when heating, giving a new solid phase and a solution of solid with a composition different from that of the solid phase. Such compound is said to have an incongruent melting point. So we see S1 is the original solid compound formed by the reaction between two components. Below its melting point, due to instability, it decomposes to give S2, another new solid phase and solution. This is a reversible reaction. The temperature at which this reaction takes place is known as incongruent melting point, or we can say peritectic point or meritectic point, or we can also say it is a transition temperature. Now we see the phase diagram, general phase diagram of such type of systems. इस प्रकार के तंत्र का सामान्य प्रवस्था रेख। तो ग्राफ प्रवस्था रेख किस किस के बीच में बनेगा? कंपोजिशन और temperature, not to scale, scale रहित। हमने माना ए पॉइंट पर हंड्रेड परसेंट ए है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे उसमें बी ऐड होता जा रहा है और लास्ट पॉइंट बी पॉइंट पर हंड्रेड परसेंट बी है। A is the freezing, A is the freezing point of pure A and B is of pure B. A शुद्ध ए का गलनांक है और बी शुद्ध बी का गलनांक है। Let A and B be the two component which combine to form a compound AB2. Point A and B are freezing points. अब ए और बी आपस में मिलकर कंपाउंड बनाते हैं ए बी टू। ये क्या मिलकर बनाते हैं आपस में? A B to. अब ए से ए सी, ए घटक का फ्रीजिंग कर्व या हिमांक वक्र है। इस वक्र के अनुदेश सॉलिड ए, ठोस ए और द्रव आपस में साम्यावस्था में, तो दो प्रवस्थाएँ हो गई। समानीत प्रवस्था नियम से F is equal to three minus two, स्वतंत्रता की कोटि कितनी होगी? एक, यानी ये एक चर या मोनोवेरिएंट है। इसी तरीके से अगर हम बीसी वक्र की बात करें तो इस वक्र के अलोंग सॉलिड बी और लिक्विड साम्यावस्था में, solid B and liquid are in equilibrium. यहाँ भी दो प्रवस्थाएँ हैं, इसलिए स्वतंत्रता की कोटि कितनी होगी? एक, यानी ये कर्व भी, ये वक्र भी एक चर या मोनोवेरिएंट है। So A C and B C are monovariant curves. अब जैसे ही हम सी बिंदु पर आते हैं तो सी बिंदु पर कंपाउंड ए बी टू बनना प्रारंभ हो जाता है। At point C the formation of compound A B two starts. तो अब यहाँ हमारे पास तीन प्रवस्थाएँ हुई, सॉलिड ए, ए बी टू और लिक्विड। तो स्वतंत्रता की कोटि कितनी हो गई? Three minus three is equal to zero, degree of freedom is zero. इसलिए ये अचर बिंदु है या इनवेरिएंट पॉइंट है, अचर बिंदु है या इनवेरिएंट पॉइंट है। अब बिंदु डी, सी से डी तक जाने पर बिंदु डी यौगिक ए बी टू का असर्वांगसम गलनांक, इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग पॉइंट है। क्यों? क्योंकि इस बिंदु पर ए बी टू यौगिक कोई दूसरी प्रावस्था देता है और विलयन बनाता है। यदि हम डी डैश पॉइंट की बात करें तो ये जो डी डैश है ये ए बी टू के काल्पनिक सर्वांगसम गलनांक को दर्शाता है, इमेजिनरी कॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग पॉइंट को। लेकिन इससे कम ताप पर ही ये विघटित हो जाता है, ये डिकम्पोज हो जाता है और एक नई प्रावस्था ठोस उत्पन्न करता है। तो इसलिए हम डी बिंदु को क्या कहेंगे? असर्वांगसम गलनांक, इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग पॉइंट, या ट्रांजिशन टेम्परेचर संक्रमण ताप, या परिक्रांतिक पेरिटेक्टिक या मेरिटेक्टिक पॉइंट। तो डी के ये सारे नाम हैं peritectic point, meritectic point, transition temperature और इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग पॉइंट। ये काल्पनिक कॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग पॉइंट से नीचे है। अब हमने माना कि कोई द्रव है जिसका संगठन आपको एक्स से दिखाई दे रहा है। इस द्रव को शीतल करने पर अगर हम इसकी कूलिंग करें, टेम्परेचर कम करें, तो जैसे ही ये एक्स डैश बिंदु पर आता है वैसे क्या होता है, ए जो है वो ठोस के रूप में पृथक होना प्रारंभ हो जाता है। A start separating in the form of solid, in the solid form. और अधिक कूलिंग करने पर ये एक्स डैश सी के अनुसार परिवर्तित होता है और फिर बिंदु सी पर ए बी टू यौगिक पृथक हो जाता है। तो इस तरीके से सी बिंदु जो है तीन प्रावस्था होने के कारण अचर बिंदु हो गया या इनवेरिएंट पॉइंट हो गया, क्योंकि यहाँ तीन प्रावस्थाएं हो गई। इसी तरीके से आप प्रावस्था आरेख में देख पा रहे हैं कि अगर वाई कंपोजिशन का द्रव है जिसमें बी की मात्रा ज़्यादा है, उसको अगर हम ठंडा करें, उसका शीतलन शीतलन किया जाए, कूलिंग करी जाए, तो ये वाई से वाई डैश तक आता है और जैसे ही ये वाई डैश पर आता है तो सॉलिड बी पृथक होने लगता है। The solid B separates at Y dash point. उसके बाद इसका कंपोजिशन वाई डैश सी के अलोंग रहता है। सी बिंदु पर पुनः ए बी टू प्राप्त होने लगता है। इस तरीके से सी बिंदु पर पुनः हमें तीन प्रावस्थाएं प्राप्त होती हैं और ये अचर बिंदु या इनवेरिएंट पॉइंट हो जाता है सी बिंदु पर। इसी तरीके से हमने ए सी कर्व को देखा, A curve A C, A C curve क्या है? It is a freezing point curve. किसके लिए? ए के लिए। A C is the freezing point curve of A, which indicates the freezing point of A. When B is added, the freezing point lowers down. And the curve CD, just see, CD, CD, CD is the fusion curve, ये freezing curve of compound AB2. यहाँ भी सिस्टम हमने बताया इनवेरिएंट है। और BD जो है, BD, it is a fusion curve of B. यहाँ भी दो कंपोनेंट मैंने बताया आपको, तो यहाँ भी सिस्टम कैसा है? Invariant. Now this is about the general type of systems having incongruent melting point. अब इसके हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। Sodium chloride water system, sodium sulphate water system. तो अब हम एग्जाम्पल लेंगे सोडियम क्लोराइड वाटर सिस्टम का। See, this is the phase diagram for sodium chloride water system. Sodium chloride जल तंत्र। यहाँ हमारे पास दो प्रवस्थ हैं, सोडियम क्लोराइड और वाटर, तो दो कंपोनेंट सिस्टम है। डायग्राम में प्रावस्था आरेख या फेज डायग्राम दिखाया गया है। तो यहाँ पर वही कंपोजिशन और टेम्परेचर के बीच में फेज डायग्राम है स्केल रहित या नॉट टू स्केल। ए बिंदु जल का हिमांक है, freezing point zero degree centigrade normal temperature पर।
अब जल में सोडियम क्लोराइड मिलाने पर जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं क्या होगा, हिमांक में कमी होती है और वक्र ए बी सोडियम क्लोराइड मिलाने पर जल के हिमांक में अवनमन को प्रदर्शित करता है। Decrease in the melting point of water on adding sodium chloride. इस वक्र के अनुदिश दो प्रवस्थाएँ, आइस और सॉल्यूशन, बर्फ और विलयन। तो F is equal to three minus two बराबर एक, अर्थात ये वक्र एक चर या मोनोवेरिएंट है। स्वतंत्रता की कोटि एक है। या तो टेम्परेचर बताना पड़ेगा या संगठन, आइदर टेम्परेचर और कंपोजिशन, एक ही चीज़ को हम स्पेसिफाई कर पाएँगे। अब बिंदु बी पर आते ही, जैसे हम बिंदु बी पर आते हैं, एक नई ठोस प्रवस्था NaCl two H two O, NaCl dot two H two O form हो जाती है, प्रकट हो जाती है। Two H two O is dihydrate, water of hydration, NaCl two H two O, sodium chloride dihydrate प्रकट होती है। अब इस बिंदु पर तीन प्रवस्थाएँ हुई, बर्फ, विलयन और ठोस NaCl two H two O, solid NaCl two H two O, ice and solution. तो according to reduce phase rule, सामान्य प्रवस्था नियम से F is equal to three minus three is equal to zero, three minus three is equal to zero. तो यहाँ डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी हो गई, स्वतंत्रता की कोटि शून्य। तो ये एक अचर बिंदु या इनवेरिएंट पॉइंट हो गया। और ये यानी अचर बिंदु हो गया, मतलब यहाँ पर ताप भी फिक्स है, निश्चित है, और संगठन भी निश्चित है। ताप कितना है, minus twenty one degree centigrade, और ताप संगठन आइस का संगठन हंड्रेड परसेंट एच टू ओ और एन ए सॉलिड अवस्था का संगठन एन ए सी एल और H two O one S two two के रेशो में, के अनुपात में।
तो ये minus twenty one degree centigrade है, है ना। अब इस ताप के नीचे केवल ठोस अवस्था में बर्फ और ठोस अवस्था में N A C L two H two O होगा, द्रव अवस्था नहीं होगी बी बिंदु के नीचे। अब और अधिक, तो ये जो बिंदु है बी, इसको हम कहते हैं गलन क्रांतिक बिंदु, यूटेक्टिक पॉइंट, या इसका एक नाम और है हिम क्रांतिक बिंदु, क्रायोहाइड्रिक पॉइंट। इसको हम हिम क्रांतिक बिंदु या क्रायोहाइड्रिक पॉइंट के नाम से भी जानते हैं। यूटेक्टिक पॉइंट तो है ही है, गलन क्रांतिक बिंदु। अब जैसे हम और अधिक NaCl मिलाते हैं तो गलनांक बिंदु BC के अनुरूप बढ़ता है। सॉरी, जैसे ही हम और अधिक NaCl मिलाते हैं तो गलनांक जो है बिंदु, गलनांक बिंदु BC के अनुरूप बढ़ता है। Melting point changes along BC। कब तक? C बिंदु तक, जब तक ये C बिंदु तक नहीं पहुंच जाता। C बिंदु है 0.15 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर। अब वक्र BC पर हमारे पास दो प्रवस्थाएं कि कौन कौन सी, NaCl two H two O और विलयन, यानी स्वतंत्रता की कोटि एक, तीन माइनस दो एक। इस समय ये तंत्र एक चर या मोनोवेरिएंट है। अब बिंदु सी पर क्या है? बिंदु सी पर ये जो प्रावस्था है NaCl two H two स्थायी नहीं रह पाती बिंदु सी के ऊपर, और ये डिकम्पोज हो जाती है। किसमें? सॉलिड NaCl में, ठोस NaCl में और सॉल्यूशन में। तो बिंदु सी क्या हो गया? बिंदु सी हो गया incongruent melting point, transition temperature या पेरिटेक्टिक या मेरिटेक्टिक पॉइंट। बिंदु सी पर क्या हुआ? NaCl, NaCl dot two H two किसमें टूट गया? NaCl में और सॉल्यूशन में। तो इसको हम क्या कहेंगे? असर्वांग समगलनांक या संक्रमण ताप। अब वक्र CD, ये निर्जल NaCl का विलेयता वक्र है। CD CD is a solubility curve of anhydrous NaCl, निर्जल NaCl। बिंदु सी पर निर्जलीय NaCl पृथक होना प्रारंभ हो जाता है। इस बिंदु पर क्या होगा? ठोस NaCl और विलयन, लेकिन विलयन का संगठन जो है वो NaCl dot two H two O से अलग होता है, इसलिए ये कैसा गलनांक है? असर्वांगसम गलनांक या इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग पॉइंट। तो इस तरीके से ये सोडियम क्लोराइड जल तंत्र या सोडियम क्लोराइड वाटर सिस्टम एक उदाहरण है इनकॉन्ग्रुएंट मेल्टिंग पॉइंट का। Is an example of the system having incongruent melting point. तो इसका एक एग्जाम्पल ये है। दूसरा एक एग्जाम्पल है सोडियम सल्फेट वाटर सिस्टम। तो इस तरीके से आज हमने उन यौगिकों का अध्ययन किया जो असर्वांगसम गलनांक वाले यौगिक बनाते हैं। This is all about today. Next in the next class. Thank you.